नमस्कार दोस्तों, Kadian's Kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं कुछ कुकिंग के ऐसे ज़बरदस्त टिप्स और tricks लेकर के आई हूँ जो आपके किचन के काम को बहुत ही आसान और बहुत ही सुलझा हुआ करने वाला है। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो बहुत ही अच्छी और यूनिक लगने वाली है, क्योंकि इसमें मैंने कुछ ऐसे टिप्स डाले हैं जो आपके बहुत ही काम आने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। टिप नंबर वन है, जब भी आप किचन में काम करने वाले हैं, जैसे आटा गूंथना है या फिर आप idli का बैटर तैयार कर रहे हैं या चटनी या कुछ ऐसी चीज़ें बना रहे हैं जिसमें आपको आपके हाथों की रिंग्स को उतारना पड़े, क्योंकि आटा गूंथना या ऐसे बैटर वाली चीज़ों में हाथ डालते हैं तो अंगूठी के अंदर आटा चिपक जाता है या बैटर जो भी आप तैयार कर रहे हो चिपक जाता है। तो उससे बचने के लिए आप अपने किचन में ही इस तरीके का हुक चिपका सकते हैं जो टाइलों पे भी बहुत ही आसानी से चिपक जाता है और आपकी अंगूठियाँ भी सेफ रहेंगी और तो आप इन्हें रख कर के भूलेंगे भी नहीं। तो ये इस तरीके से सेव भी हो गया और साथ ही साथ आपके रिंग में आटा वगैरह कुछ भी इस पर नहीं चिपकेगा, तो इनकी शाइन भी बरकरार रहेगी। अब टिप नंबर टू है, जब भी आप फ्रेश क्रीम से अपनी सब्जियों को गार्निश करना चाहते हैं तो इस तरीके से अगर भाप निकल रही हो तो उस टाइम पे आप बिल्कुल भी ना डालें, क्योंकि अगर इस स्टेज पे आपने क्रीम डाल दी गार्निश करने के लिए तो ये फैल जाएगी और ये बिल्कुल भी अच्छा इसका लुक नहीं आने वाला है जिस पर्पज़ से आप इसे गार्निश करना चाहते हैं। तो ये क्रीम डालती है आप देख सकते हैं टेस्ट में फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, लेकिन ये जो इसका लुक है वो बिगड़ जाएगा। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से फैल चुकी है। तो जब भी आप गार्निश करें तो आप क्या करें, थोड़ा सा ये जब ऊपर से भाप निकलनी बंद हो जाए उस टाइम पे आप फ्रेश क्रीम से इसे गार्निश करेंगे तो ये डिज़ाइन ऐसे ही रहेगा और ये बहुत ही सुंदर भी लगेगा और यही सही सही तरीका है। तो अभी लग रही है ना अपनी बिल्कुल सिंपल वाली सब्जी एकदम होटल स्टाइल की, तो आप भी इस तरीके से इस टिप को आजमाइएगा। अब टिप नंबर थ्री है, एक ऐसी multigrain दलिया आप कह सकते हैं, khichdi आप कह सकते हैं, जो बहुत ही हेल्थ से भरपूर है, प्रोटीन रिच है, फाइबर से भरपूर है, बहुत ज़रूरी चीज़ है। तो उम्मीद करती हूँ आप भी इस तरीके से फॉलो करेंगे। उसके लिए आपको ले लेना है एक कटोरी चावल, आधी कटोरी मूंग की दाल, आधी कटोरी मसूर की दाल और आधी कटोरी आप ले लीजिएगा ब्रोकन व्हीट्स या फिर दलिया, और एक चौथाई कटोरी हमने ली है तुअर की दाल या फिर आप अरहर की दाल भी कह सकते हैं। और इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें और उसके बाद में आप इसे डब्बे में स्टोर करके रख सकते हैं। जब भी आप khichdi बनाएंगे तो इस तरीके से आप इसकी डायरेक्ट ही khichdi बना लें। और बच-, अगर आपके घर पे छोटे बच्चे हैं जिनको आप सेरेलैक वगैरह देते हैं तो उनके लिए भी आप ये बहुत ही अच्छा है। आप इन्हें धो करके कपड़े पे सुखा लें और पाउडर तैयार करके रख लें। और जब भी आप इसका सेरेलैक बनाएंगे तो ये हेल्दी भी है और घर का बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। तो ये मैं khichdi बना रही हूँ और इसके लिए अपनी फेवरेट सब्जियों को डालने के बाद में तीन गुना आप पानी डाल दें। और कुकर में ये बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाती है तो आप दो सीटी लगवा करके इसे तैयार कर सकते हैं। बहुत ही झटपट वाला और हेल्दी वाला ऑप्शन है और ये जब भी कुछ हल्का खाने का मन होता है तो इस तरीके से ये khichdi तैयार हो जाएगी और साथ ही साथ हेल्थ से भरपूर भी है। तो ये वाला टिप आप ज़रूर से आजमाइएगा। अब टिप नंबर फोर, जब भी आप मिक्सी के जार को क्लीन करते हैं, स्पेशली जब आप उसका लिड क्लीन कर रहे हैं, तो हम नॉर्मली इसी तरीके से क्लीन कर लेते हैं, लेकिन ये बहुत ही गलत तरीका है दोस्तों। हमेशा इसका जो साइड का ये रबड़ होता है इसे हमें निकाल करके ही साफ़ करना चाहिए। तो तो ये आप देख सकते हैं चाकू की मदद से हम इसे निकालेंगे तो ये झटपटी रबर निकल आता है। और ये जैसा कि मैंने इसमें नारियल की चटनी पीसी थी तो साइड्स में ये चिपक के रह जाता है और ये लिड में लगा रह जाता है। और नेक्स्ट टाइम जब हम इसे यूज़ करेंगे तो ये चटनी का तब तक बैक्टीरिया बन जाता है और ये हमारे खाने में मिक्स होकर के हमारी हेल्थ को नुकसान दे सकता है। तो हमेशा अपने मिक्सी के जार के लिड को इस तरीके से साफ़ करना चाहिए ताकि इसमें कोई भी बैक्टीरिया ना रहे, सब कुछ इसमें अच्छे से साफ़ हो जाए। या फिर इस तरीके से ब्रश पे हल्का सा साबुन लगा लें या फिर डिश जेल लगा करके कॉर्नर्स में आप जहाँ पे थोड़ा बहुत लग रहा है कि अच्छे से साफ़ नहीं हुआ स्क्रबर से, वहाँ पे आप इसे रगड़ करके साफ़ करेंगे तो ये साफ़ हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लग रही होगी। थोड़ी सी भी अच्छी लग रही है तो लाइक ज़रूर करें। तो ये आप देख सकते हैं लिड के ऊपर कई बार इस तरीके से लिखा भी रहता है, तो उस पर भी आप अच्छे से ब्रश से क्लीन कर लें ताकि सारी गंदगी साफ़ होती रही। और ये जो रबर है इसके अंदर जो कैप होता है उसमें भी आप ब्रश से क्लीनिंग करेंगे तो ये एक्स्ट्रा जो रबर का कालापन है वो उतरता रहेगा। तो ये भी हमें साफ़ कर लेना चाहिए ताकि ये हमारे खाने में मिक्स ना हो। जब भी हम इसमें मिक्सी में कुछ पीसें तो ये उस खाने के अंदर मिक्स ना हो। तो ये बिगनर्स के लिए बहुत ही अच्छी टिप है। तो इस तरीके से मिक्सी के इस जार के ढक्कन को अच्छी तरीके से साफ़ करने से हम बैक्टीरिया से अपने खाने को बचा सकते हैं। अब टिप नंबर फाइव। तो जैसा कि आजकल सभी घर पे रहते हैं और घर पे रहने की वजह से किचन में कभी आपके हस्बैंड, आपके भाई या कोई भी हेल्प करना चाहते हैं, लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी हमारी किचन में रखी रहती है जो लगभग हमें ही पता होती है कहाँ है। तो आप इस तरीके से टैग लगा सकते हैं। जैसे ये चावल का आटा थोड़ा इसमें मैंने डाला है तो तो ये बाकी चीज़ों के साथ में मिक्स ना हो, आपको पता रहे कि इसके अंदर चावल का आटा है। तो इस तरीके से आप टैग लगा के रख सकते हैं। पेपर पे भी लिख करके आप स्टिकर बना करके चिपका सकते हैं और जब भी ये सामान इसमें से ख़त्म हो जाएगा तो आप इस स्टिकर को हटा करके वॉश भी कर सकते हैं।
अब टिप नंबर सिक्स है, हमारे किचन में ही कुछ ऐसी चीज़ें रखी होती है जो हमारी बालों की हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो इसके लिए आपको ले लेना है एक कटोरी दही, इसमें आप डाल दीजिएगा नारियल का तेल, तो लगभग दो से तीन चम्मच डाल दें या बालों की लेंथ के हिसाब से। और साथ ही इसमें आप एक एक कैप्सूल डाल दें विटामिन ई, जो हमारी बालों की हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और ये तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें और हेड बाथ करने से पहले आप इसे बालों में अच्छे से मसाज करके लगा लीजिएगा और उसके बाद में इसे एक से दो घंटा लगा रहने दें। तो इसको जब आप धोएंगे तो आप देखेंगे कि बाल बहुत ही सॉफ्ट हो चुके हैं, साथ ही साथ इनमें शाइन भी बहुत ही अच्छी आती है। हफ्ते में एक बार ज़रूर से कीजिएगा। अब टिप नंबर सेवन, जब भी आपके पास इस तरीके का स्टीमर हो, ये idli का स्टैंड है मेरा और ये इसमें आप देख सकते हैं एल्यूमिनियम के बर्तन अक्सर जिसमें हम पानी गर्म करते हैं या स्टीम करते हैं तो वो नीचे से काले हो जाते हैं। तो उससे बचने के लिए अब जैसे मैं idli बनाने वाली हूँ तो इसमें मैंने दो चम्मच डाल दिया है विनेगर, वाइट वाला विनेगर, या फिर आप नींबू भी डाल सकते हैं, आधा नींबू काट करके डाल दीजिएगा निचोड़ करके उसका रस। और उसके बाद में जब idli बन जाएगी तो ये बहुत ही आसानी से साफ़ हो जाएगा। आप इसको लोहे के चूने से हल्का सा रब करेंगे तो ये सारा कालापन इसका उतर जाएगा। तो इसी तरीके से आप कोई भी एल्यूमिनियम का बर्तन जिसमें आप पानी डाल करके उबालते हैं ना, वो साफ़ हो जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ ये वाली टिप
आपको अच्छी लगी होगी। तो ये अभी आप देख सकते हैं ये कितनी अच्छी शाइन आ चुकी है बर्तन में। तो आप बिफोर एंड आफ्टर के रिज़ल्ट देखिएगा, पहले ये कितना काला था और अभी कितना साफ़ हो चुका है। तो अब टिप नंबर एट है,
आजकल जो हालात चल रहे हैं तो हम डेली सब्जी खरीदने नहीं जाते हैं। जैसे पहले हम जाया करते, टहलते घूमते फिरते सब्जी ले आया करते। आजकल हमें हफ्ते भर के लिए या दस दिन के लिए सब्जियां लेकर के आनी पड़ती हैं, तो स्टोरेज भी बहुत ज़्यादा हो जाती है, फ्रिज भी हमारा भर जाता है। तो अगर आप tamatar को स्टोर करना चाहते हैं, क्योंकि tamatar भी बहुत जल्दी फिर गलने भी लग जाते हैं, तो tamatar की प्यूरी तैयार करके मफ़िन ट्रे में मैं जमा रही हूँ या कटोरियों में भी आप डाल करके जमा सकते हैं। सेट हो जाएंगे तब आप इन्हें फ्रीज़र में जमने के बाद में फ्रीज़र में स्टोर करके रख सकते हैं, ज़िप लॉक बैग में या एयर टाइट डब्बों में। तो इस तरीके से ये ख़राब भी नहीं होगा और ये लॉन्ग टाइम के लिए आप यूज़ भी कर सकते हैं। तो ये बहुत ही सिंपल सा तरीका है। और ये देखिए मफ़िन ट्रे में मैंने इसे सेट किया था, तो पानी में कुछ देर मैं रख दूँगी और फिर ये बहुत ही ईजीली डिमोल्ड हो जाएगा। तो ये एक एक क्यूब्स आप अपनी सब्जियों में डाल करके अपनी सब्जी के लिए tamatar को यूज़ कर सकते हैं। और ये मैंने ज़िप लॉक बैग में डाल दिया और इसे आपको स्टोर करना है ऊपर फ्रीज़र में जहाँ पे आइस जमती है। अब टिप नंबर नाइन, अदरक और लहसुन का पेस्ट हम किस तरीके से तैयार करें। तो ये आप देख सकते हैं अदरक मेरे पास रखी रखी सूखने लग गई थी, तो मैं इसका पेस्ट बना के फ्रीज़र में स्टोर करके रखूँगी और ये लंबे टाइम तक अच्छे से फ्रेश ही रहेगा। तो किस तरीके से करना है, तो उसके लिए मैं लहसुन को मिक्सी के जार में डाल रही हूँ, साथ ही साथ मैं अदरक को भी इसी में कट करके
डाल लूँगी। तो मैंने इसका छिलका उतार लिया था। साफ़ करने के बाद में आप इसमें डाल लें और पेस्ट करने से पहले आप इसमें ऑयल डाल दें। तो दो चम्मच ऑयल डाल दें और इसके बाद में अच्छा सा इसका पेस्ट बन जाएगा। तो आपको इसमें पानी ऐड करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मिक्सी को चलाने के बाद एक बारी आप इसमें चम्मच घुमा लीजिएगा ताकि साइड्स में अगर लहसुन या फिर अदरक चिपका रहेगा तो वो भी अच्छे से फाइन पेस्ट हो जाएगा। और अब मैं एक प्लेट ले लूँगी और प्लेट में आप अपनी सब्ज़ी के हिसाब से जितना आप सब्ज़ी में लहसुन अदरक का पेस्ट डालते हैं तो उतना पोर्शन आप प्लेट में ड्रॉप करते जाएं और उसके बाद में आप इसे फ्रीज़र में अच्छे से इसे सेट कर लीजिएगा। तो ये बर्फ़ की तरह जम जाएंगे। तो आप अपनी चॉइस के हिसाब से जितनी भी आपकी ज़रूरत होती है ईच सब्ज़ी के हिसाब से उतना आप इसका पेस्ट डाल लें प्लेट में। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप सिर्फ अदरक का भी पेस्ट तैयार करके रख सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने ये प्लेट भर ली और इसके ऊपर ढक्कन ज़रूर से लगा दीजिए, कोई एक प्लेट कवर कर दीजिए ताकि फ्रीज़र में इतनी इतनी स्ट्रॉन्ग स्मेल इसकी जो होती है लहसुन और अदरक की वो पूरे फ्रीज़र में ना फैले, ताकि वो बाकी चीज़ों में भी उसकी स्मेल नहीं तो फिर आने लग जाती है। तो कवर करके आप फ्रीज़र में रख दीजिए और ये दो तीन घंटे में अच्छे से सेट हो जाता है। तो ये भी आइस क्यूब्स की तरह सेट हो चुके हैं। तो आप ज़िपलॉक बैग में या फिर प्लास्टिक के डब्बे में डाल करके फ्रीज़र में ही स्टोर करके रख सकते हैं और इस तरीके से साल भर तक ये ख़राब बिल्कुल भी नहीं होता है। तो मेरे पास जब भी अदरक या लहसुन थोड़े से सूखने से लग जाते हैं तो मैं इस तरीके से उन्हें यूज़ करके फ्रीज़र में रख लेती हूँ। तो ये आप देख सकते हैं इस तरीके के जो ज़िपलॉक बैग आते हैं चाय पत्ती के या नमकीन मिक्सचर के, तो उनको भी आप धो करके यूज़ कर सकते हैं या फिर मार्केट में भी ज़िपलॉक बैग मिल जाते हैं, उनमें आप डाल करके रख सकते हैं। अब टिप नंबर टेन। तो दोस्तों इतनी गर्मी हो गई है, हमें बार बार आइस की ज़रूरत पड़ती है। तो आइस जल्दी से जमाने का एक आसान और बेस्ट तरीका मैं आपको बता देती हूँ। आपको पानी को हल्का सा गर्म कर लेना है, गुनगुना कर लेना है और उसके बाद में आप इसे आइस ट्रे में डाल दीजिए। और डालने के बाद में जब आप इसे फ्रीज़र में रख देंगे जमने के लिए तो ये एक घंटे में ही अच्छे से सेट हो जाती है। तो अब आपको तीन से चार घंटे इसके सेट होने के लिए इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा, एक घंटे के अंदर आपकी आइस बिल्कुल तैयार हो जाएगी। तो आप अपने मिल्क शेक्स में या बहुत सारी रेसिपी से आपको चिल्ड करना है तो आप उनमें डाल करके आइस क्यूब्स को यूज़ कर सकते हैं। तो ये थी मेरी आज की कुछ ऐसी किचन की tips and tricks जो मुझे काफ़ी हेल्पफुल लगते हैं। मैं इन्हें अपने किचन में आजमाती हूँ, अपनाती हूँ।
और इससे मेरे रसोई का काम बहुत ही आसान भी हो जाता है। तो मैं उम्मीद करती हूँ ये आप लोगों के लिए भी हेल्पफुल होंगे। तो जो बिगनर्स हैं उन लोगों के लिए तो खास करके ये वीडियो यूज़फुल होने वाली है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फैमिली और फ्रेंड्स में, क्योंकि ये कुछ ऐसे आसान और मज़ेदार टिप्स हैं जो हर किसी के काम आने वाले हैं। तो
तो आज की वीडियो में आपको सबसे अच्छी टिप कौन सी लगी कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा और आपकी भी इस तरह की कोई अच्छी अच्छी टिप्स हों तो वो भी आप कमेंट के ज़रिए हमें बता सकते हैं ताकि मैं आगे की वीडियो में उन अच्छे अच्छे टिप्स को आप लोगों के साथ में शेयर कर सकूँ। तो आज की वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में, क्योंकि ये कुछ ऐसे आसान और मज़ेदार टिप्स हैं जो हर किसी के काम आते हैं। Thank you for watching, stay connected. Channel पर नए हैं तो सब्सक्राइब किए बगैर बिल्कुल भी ना जाएं। लाल रंग में सब्सक्राइब बटन है, उसके बाद में घंटी को ज़रूर दबाएं ताकि आगे की हमारी सभी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे।